आप सभी को मेरा नमस्कार। थोड़े बहुत इंतजार के बाद military school ने class 6 और क्लास 9 में एडमिशन के लिए जो एंट्रेंस टेस्ट होता है उसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म इशू कर दिया है। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ ही एक प्रोस्पेक्टस भी इशू किया गया है। वैसे तो वो प्रोस्पेक्टस 30 पेज का है, आप लोग चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। उसमें एप्लीकेशन होने से लेकर एडमिशन होने तक की सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, लेकिन अभी इस पॉइंट पर हमें उतने इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं है। आप लोग चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। उसमें से 4 पॉइंट ऐसे हैं, 3 ही पॉइंट है एक्चुअली, चौथा पॉइंट तो हम बतलाएंगे आप लोगों को, क्योंकि आप लोग उस चौथे पॉइंट को निश्चित रूप से ध्यान में रखेंगे। बहुत सारे पेरेंट्स वहाँ पर गलती हो जाती है और वो बाद में करेक्ट भी नहीं होता है, और फिर वो दिक्कत जो है ना उसको थ्रू आउट द प्रोसेस, पूरे प्रोसेस तक वो दिक्कत लगी रहती है और मेजर प्रॉब्लम हो जाता है उसमें। तो उस प्रोस्पेक्टस से 3 इन्फॉर्मेशन ऐसी है जिसकी ज़रूरत अभी हम लोग को होगी ताकि हम लोग फॉर्म अप्लाई ठीक से कर पाएँ। सबसे पहले यदि बात करें एप्लीकेशन डेट की, तो आप लोग military school के लिए class 6 और क्लास 9 के लिए जो अप्लाई कर पाएंगे उसका जो विंडो, टाइम विंडो दिया गया है वो है आज से, मतलब 18 सितंबर 2023 के रात 8 बजे से लेकर 18 अक्टूबर 2023 के रात 8 बजे तक आप अप्लाई कर पाएंगे ऑनलाइन। ऑफलाइन अप्लाई इसमें नहीं होता है, जो भी प्रोसेस है वो सारा ऑनलाइन ही है। तो ऑनलाइन आप इस एक महीने के बीच में कभी भी अप्लाई कर सकते हैं, 18 सितंबर से 18 अक्टूबर 2023 के बीच में। रिटन टेस्ट का जो एग्जाम डेट है वो डेट अभी इसमें नहीं दिया गया, उसमें लिखा हुआ है कि ईमेल के थ्रू और एसएमएस के थ्रू आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा या वेबसाइट पे ही आ जाएगा कि रिटन इसका एग्ज़ाम जो है सो कब होगा। और रिटन एग्ज़ाम जब भी होगा उसके पहले आपको सेंटर का इन्फॉर्मेशन दे दिया जाता है ताकि आप अपना जो जर्नी है वो उस हिसाब से शेड्यूल कर सकें। तो ये पहले इन्फॉर्मेशन है। इसी में एक इन्फॉर्मेशन और भी है कि कौन-कौन से बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। तो class 6 के लिए बॉयज़ एंड गर्ल्स, लड़के और लड़कियां दोनों अप्लाई कर पाएंगे, जबकि क्लास 9th में सिर्फ लड़के, ओनली बॉयज़ वो ही अप्लाई कर पाएंगे, लड़कियां जो हैं सो क्लास 9th के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगी। यदि सेकंड पॉइंट पे आए, एलिजिबिलिटी की बात करें तो एज class 6 के लिए अगले साल मतलब 31 मार्च 2024 को कैंडिडेट का एज 10 साल से कम नहीं होना चाहिए और 12 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि इसको डेट के टर्म्स में बात करें तो कैंडिडेट class 6 के लिए कैंडिडेट का बर्थ 1 अप्रैल 2012 से लेकर 31 मार्च 2014 तक होना चाहिए। ये दोनों डेट जो हम इसके बीच में तो होना ही चाहिए। यदि इस दोनों डेट को भी आपका बर्थ है, यानी 1 अप्रैल 2012 को भी या फिर 31 मार्च 2014 को भी आपका बर्थ है इस डेट को, तभी भी आप एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। बच्चा जो है, जो कैंडिडेट है, बॉयज़ हो या गर्ल हो, ये क्लास फिफ्थ पास आउट होना चाहिए या फिर इस साल क्लास फिफ्थ में वो पढ़ रहा होना चाहिए, ताकि यदि वो सिक्स्थ में एडमिशन के लिए RMS में जब तक जाए तब तक उसका क्लास फिफ्थ जो है वो पास आउट हो जाए, कंप्लीट हो जाए। क्लास नाइन्थ की यदि बात करें तो इसमें जो एज एलिजिबिलिटी है वो है 13 साल से 15 साल के बीच में।
डेट के टर्म्स में बात करें तो 1 अप्रैल 2009 से लेकर 31 मार्च 2011 के बीच में कैंडिडेट का जन्म होना चाहिए। ये दोनों डेट इंक्लूसिव हैं। अगली बात कि क्लास एट्थ में उस बच्चे को पढ़ रहा होना चाहिए या फिर वो क्लास एट्थ पास आउट होना चाहिए, ताकि अगले साल जब उसका एडमिशन हो तो क्लास एट्थ की डिग्री उसके पास, पासिंग सर्टिफिकेट उसके पास रहे। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे अप्लाई करते समय। तो जो उसमें लिखा गया है उसमें तीन ही पॉइंट की चर्चा की गई है। सबसे पहला कि कैंडिडेट का स्कैंड फोटो होना चाहिए और कैंडिडेट का स्कैंड सिग्नेचर होना चाहिए, और इन दोनों फाइल का साइज जो है वो 500 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि आपके पास जो इमेज है यदि उसका साइज़ कुछ ज़्यादा है, एमबी में चला जा रहा है या 500 केबी से ज़्यादा हो जा रहा है, तो बहुत सारे ऐप अवेलेबल हैं गूगल प्ले स्टोर पर जिनको आप डाउनलोड करके अपने फाइल का साइज़ कम कर सकते हैं। नहीं तो फिर आप किसी साइबर कैफ़े में भी जाएंगे, वहाँ भी आपको फाइल का साइज़ कम करके आपको दे दिया जाएगा। इसी के साथ आपके पास पेमेंट डिटेल भी होनी चाहिए, जो आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे एप्लीकेशन फ़ी का, उसका डिटेल भी होना चाहिए। अप्लाई करने के समय सारी इन्फॉर्मेशन देने के बाद तुरंत ही आप पेमेंट कर दें, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। आप रजिस्ट्रेशन करें, फॉर्म को फिल करें और आप सारे डॉक्यूमेंट सब कुछ अपलोड करने के बाद पेमेंट आप बाद में भी कर सकते हैं। यानी जब तक डेट है अप्लाई करने का 18 अक्टूबर तक, आप उस समय तक भी पेमेंट करेंगे और पेमेंट करने के बाद ही अपना आपका एप्लीकेशन जो है सो कंप्लीट होगा, सबमिट सबमिटेड माना जाएगा। यदि एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो प्रोस्पेक्टस में तो एक बार मुझे तो कम से कम नहीं दिखा कि कहीं एप्लीकेशन फ़ी की चर्चा की गई हो, हो सकता है कि हो, छूट गया हो हमसे, लेकिन यदि पहले के ट्रेंड को देखकर बोलें तो छः सौ रुपये, रुपीज़ सिक्स हंड्रेड एप्लीकेशन फॉर्म लग, फ़ी लगना चाहिए और एस सी एस टी के लिए ये फ़ी जो है सो तीन सौ रुपये होगा। अब फोर्थ पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसकी बात हम पहले कर रहे थे, इसको ध्यान में आप लोग रखिएगा। सबसे पहले मेरा सजेशन ये है कि आप लोग यदि पहली बार फॉर्म अप्लाई करने जा रहे हैं तो मेरा ये सजेशन होगा कि कोई जानकार आदमी जो हों, जो पहले फॉर्म फिल कर चुके हों, या कोई साइबर कैफ़े वाले जो इस तरह के फॉर्म फिल करते हों, या फिर कोई इंस्टीट्यूशन वाले जहां आपके बच्चे पढ़ रहे हैं, यदि वहां से भी फॉर्म फिल हो जाए तो ये ज़्यादा अच्छा है। उनके पास थोड़ा एक्सपीरियंस होता है कि कहाँ क्या किस तरह से देना है, तो आप ज़्यादा अच्छा होगा कि आप जिनको थोड़ा एक्सपीरियंस है फॉर्म भरने का, इसका RMS का, उनसे साथ, उनके साथ मिल करना फॉर्म भरने तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट हम बतलाने वाले हैं कि फॉर्म आप खुद से भरें या कहीं और से भरवाएं। फॉर्म में जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप देंगे वो मांगा जाएगा आपसे। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप अपना ही देंगे, किसी और का नहीं देंगे। ऐसा नहीं कि किसी साइबर कैफ़े वाले से फॉर्म भरवाया या किसी इंस्टीट्यूशन वाले से फॉर्म भरवाया तो वो सारा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दूसरे ने अपना ही दे दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप अपना ही प्रोवाइड करेंगे फॉर्म में, और जब आप प्रोवाइड करेंगे उसमें बिल्कुल निश्चित रूप से ये देखेंगे कि मोबाइल नंबर गलत नहीं चला जाए और जो ईमेल आईडी है उसमें स्पेलिंग गलत ना हो जाए, क्योंकि एक बार यदि ये गलत हो गया इसको बाद में करेक्ट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है और फिर कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको टाइमली नहीं मिल पाएगा। तो ये और बहुत बहुत सारे पेरेंट्स परेशान हो जाते हैं बाद बाद में कि अब क्या किया जाए, और उस समय करने के लिए कुछ उनके पास में हाथ में होता नहीं है। तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप अपना ही दें और बिल्कुल सही दें। टाइप करते समय आप देख लें कि हम जो टाइप कर रहे हैं ईमेल आईडी वो सही है कि नहीं है। अभी बस इतना ही इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना है। इसके अलावा यदि कोई और इन्फॉर्मेशन आती है तो उसको भी लेकर हम जल्दी ही आप लोगों के सामने आएंगे।